हेलो दोस्तों, Exam Khabar में आप सभी का फिर से स्वागत है। दोस्तों, कल BiharDarogaBiharSI का एग्ज़ाम संपन्न हो गया और मैंने दोनों ही शिफ्ट, शिफ्ट वन और शिफ्ट टू का क्वेश्चन पेपर को अच्छे से एनालाइज किया। वैसे तो क्वेश्चन नहीं आते हैं, लेकिन जिन छात्रों से मेरी बात हुई, जिन्होंने क्वेश्चन को बताया कि क्या क्या क्वेश्चन आए थे, उस हिसाब से मैंने जब क्वेश्चन को देखा और उसका एनालिसिस किया तो जो कट ऑफ होना चाहिए इस बार, वो मैं इस वीडियो में आपको बताऊंगा कि कितना मार्क्स आपको आ रहा है या कितना क्वेश्चन आपने सही सही किया है, तो आप इसका जो अगला चरण है उसके लिए तैयारी आप कर सकते हैं, वो मैं इस वीडियो में आपको बताऊंगा। तो अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो पहले तो इसे फटाफट सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन को भी प्रेस जरूर करें ताकि आपको वीडियो संबंधित सारे नोटिफिकेशन मिलते रहें। तो दोस्तों, कल जो पेपर आया था शिफ्ट वन और शिफ्ट टू दोनों में क्वेश्चन जो थे बहुत ज़्यादा टफ तो नहीं थे, बहुत ज़्यादा टफ नहीं कहे जा सकते हैं, मॉडरेट थे। कुछ क्वेश्चन जो थे वो इजी भी थे और कुछ क्वेश्चन जो थे आपके मॉडरेट थे और एक आध क्वेश्चन टफ कैटेगरी में भी थे जिसमें काफ़ी सोचना पड़ सक पड़ रहा था छात्रों को, और करंट अफेयर के कुछ दो चार प्रश्न अजीब से आए थे। तो पेपर का जो लेवल कहा जाएगा वो आपको मॉडरेट था, मॉडरेट से थोड़ा टफ की तरफ था, मतलब मॉडरेट मान के चलिए आप पेपर था। तो कट ऑफ भी उसी अनुसार आपका बनेगा। लेकिन एक बात आप ध्यान रखिए कि कट ऑफ में बहुत ज़्यादा फ़र्क इससे नहीं पड़ेगा। मैं आपको बता दूं कि कट ऑफ बहुत कम है, इस तरह से मैं झूठी दिलासा आपको बिल्कुल नहीं देना चाहूँगा। कट ऑफ जो है वो जो मैं बताने वाला हूँ लगभग उतना ही जाएगा। अगर उतना आपका आ रहा है तो फिर आप अपनी अगले चरण की तैयारी में बिल्कुल जुट जाएँ। तो मैं कैटेगरी वाइज जो डिवाइड कर दिया है कट ऑफ, और मेल और फीमेल दोनों का मैं बता दे रहा हूँ। तो जनरल में जो छात्र हैं जिनका कि आपका 65 से 67 8 के बीच में अगर आपने क्वेश्चन सही सही टिक किया है तो आपका जरूर हो जाएगा, आप बिल्कुल निश्चिंत रहें। वहीं पे जो बीसी कैटेगरी है उनका 62 से 65 के बीच अगर बन रहे हैं सही उत्तर, मैं बार बार बोल रहा हूँ, ये नहीं कि आपने इतना 65 सही है और बहुत सारा आपका गलत है तो वो नहीं। इसमें वैसे नेगेटिव मार्किंग वन टेंथ है, फिर भी अगर आपका बहुत ज़्यादा गलत है तो उससे माइनस हो जाएगा, तो ये आप माइनस करके देख लीजिएगा। आपका सही बन रहा हो 62 से 65 तो आप जरूर अगले चरण की तैयारी में लग जाएं। वहीं ईबीसी जो कैटेगरी होती है उसमें आपका 60 से ऊपर है, 60, 62, 3 तक है आपका, मतलब 60 के ऊपर आ रहा है आपको, तो आप आराम से अगले चरण की तैयारी करें। वहीं अगर एससी की बात की जाए तो पचपन से संतावन, पचपन से ऊपर अगर आपके आ रहे हैं तो आप ज़रूर अगले चरण की तैयारी करें। वहीं पे एसटी भी चौवन से ऊपर, चौवन, पचपन, छप्पन जितना भी इससे ऊपर आ रहा है तो आप आराम से तैयारी करें। वहीं ईडब्ल्यूएस का कट ऑफ थोड़ा कम जाने का मुझे उम्मीद है, क्योंकि अभी ये नया नया इंक्लूड हुआ है, इसका कट ऑफ कम ही जा रहा है। तो ईडब्ल्यूएस में सिक्सटी प्लस आपको अगर आ रहा है ना तो आप बिल्कुल तैयारी में लग जाएं अगले चरण की, क्योंकि सिक्सटी प्लस में ज़रूर हो जाएगा मेरे ख्याल से। और फीमेल में वहीं फीमेल कैटेगरी में देखें तो फीमेल में जनरल में जो है, क्योंकि आपको पता है कि 33% जो है आरक्षण है सभी सरकारी जो जॉब है बिहार में उसमें महिलाओं का, तो कट ऑफ इसमें कम जा ही रहा है। तो फीमेल का जो जनरल का है वो 58 से 60, 58 से ऊपर आपको आ रहा है तो आप ज़रूर आप सभी तैयारी में लग जाएं अगले चरण की। और बीसी में वहीं 55 से ऊपर आ रहा है तो ज़रूर करें आप तैयारी। और ईबीसी में 52 से भी ऊपर आ रहा है आपका गर्ल्स कैटेगरी जो है ईबीसी में, उन वो ज़रूर करें, इससे ज़्यादा मुझे नहीं लगता है कि कट ऑफ जाएगा। वहीं पे एससी का 48 से ऊपर आपका आ रहा है तो आप करें, एसटी वाले भी 48 वगैरह से ऊपर आ रहा है आपका तो आप ज़रूर तैयारी में लगे। और ईडब्ल्यूएस जो महिलाएं हैं वो 50 प्लस आपको आ रहा है, 50 या उससे अधिक क्वेश्चन आपका ठीक हो रहा है तो आप ज़रूर अगले चरण की तैयारी करें। तो एक बार आप इस कट ऑफ को ध्यानपूर्वक देख लें, ये बिल्कुल मैंने बहुत अच्छे से क्वेश्चन को एनालाइज किया, बहुत सारे छात्रों से मतलब कि कंसल्ट किया, उनसे पूछा कि कैसा गया उनका पेपर, और इस हिसाब से मुझे जो क्वेश्चन का स्तर लगा तो इसके एनालिसिस के बाद मैंने ये कट ऑफ तैयार किया है। और मोर और लेस देखिए आप कट ऑफ इतना ही रहेगा, तो आप निश्चिंत होकर इस कट ऑफ के अनुसार आपका अगर आ रहा है मार्क्स तो आप ज़रूर अगले चरण की तैयारी में लगे। आप सभी को बहुत बहुत शुभकामनाएं हैं मेरी तरफ से कि आप अच्छा करें और आप जल्द से जल्द दरोगा बने। धन्यवाद।